पूरे सतना ज़िले को कवर करने वाला सतना लोकसभा क्षेत्र मध्य प्रदेश की 29 लोकसभा सीटों में से एक है। एक सीट से कभी कांग्रेस के दिग्गज नेता अर्जुन सिंह सांसद रह चुके हैं। कांग्रेस की ओर से इस सीट पर जीत दर्ज करने वाले अर्जुन सिंह आखिरी नेता थे। उन्नीस सौ इक्यानवे के चुनाव में उन्होंने जीत हासिल की थी। फ़िलहाल इस सीट पर बीजेपी का कब्जा है और गणेश सिंह यहाँ के सांसद है। पिछले तीन चुनाव में सतना में गणेश सिंह का ही जादू चलता आया है। कांग्रेस का उनको हराने का हर दांव यहाँ पर फेल रहा है। सतना में पहला लोकसभा चुनाव साल उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ था। पहले चुनाव में कांग्रेस के डीवी सिंह को जीत मिली। उन्होंने भारतीय जनसंघ के वीबीएस देव को मात दी। इसके अगले चुनाव में कांग्रेस को यहाँ पर हार मिली और जनसंघ के नरेंद्र सिंह को जीत मिली। उन्नीस सौ सतहत्तर में यहाँ पर हुए चुनाव में भारतीय लोकदल ने बाजी मारी और सुखेंद्र सिंह सांसद बने। शुरुआती तीन चुनाव में यहाँ पर तीन अलग अलग पार्टियों को जीत मिली है। 1980 में कांग्रेस ने यहाँ पर फिर वापसी की और गुलशेर अहमद यहाँ से जीतने में कामयाब रहे। उन्नीस सौ चौरासी में कांग्रेस ने यहाँ से अजीज कुरैशी को मैदान में उतारा। अजीज कुरैशी ने बीजेपी के ब्रिजेंद्र पाठक को शिकस्त देते हुए सतना के सांसद बने। हालाँकि अगले चुनाव में यानी कि उन्नीस सौ नवासी में अजीज कुरैशी को हार का सामना करना पड़ा। बीजेपी के सुखेंद्र सिंह यहाँ से सांसद बने। उन्नीस सौ इक्यानवे के चुनाव में कांग्रेस ने यहाँ से दिग्गज नेता अर्जुन सिंह को उतारा। अर्जुन सिंह पार्टी की इस फैसले को सही साबित करते हुए यहाँ पर जीत हासिल करने में कामयाब हुए। उन्होंने बीजेपी के सुखेंद्र सिंह को हराया। उन्नीस सौ छियानवे में यहाँ पर बहुजन समाज पार्टी ने बीजेपी और कांग्रेस दोनों का खेल बिगाड़ा। बहुजन समाज पार्टी के Sukhlal Kushwaha यहाँ से जीतने में सफल रहे। उन्होंने मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अर्जुन सिंह तथा वीरेंद्र सकलेचा को हराया। हालाँकि उन्नीस में बीजेपी ने यहाँ फिर वापसी की और तब से ये सीट उसी के पास है। बीजेपी यहाँ पर पिछले पाँच चुनाव में जीत हासिल कर चुकी है। इस सीट पर बहुजन समाज पार्टी का भी अच्छा खासा प्रभाव है। उसको इस सीट पर एक बार जीत मिल चुकी है तो वहीं 2009 के चुनाव में बहुजन समाज पार्टी इस सीट पर दूसरे स्थान पर रही थी। सतना लोकसभा सीट पर छह बार बीजेपी को, चार बार कांग्रेस को, एक बार बसपा को और एक बार भारतीय जनसंघ को जीत मिल चुकी है। 2014 के चुनाव में बीजेपी के गणेश सिंह ने अर्जुन सिंह के बेटे अजय सिंह को हराया था। इस चुनाव में गणेश सिंह को तीन लाख पिछहत्तर हजार दो सौ अट्ठासी वोट मिले थे, तो वहीं कांग्रेस के अजय सिंह को तीन लाख छियासठ हजार छह सौ वोट मिले थे। गणेश सिंह ने आठ हजार छह सौ अट्ठासी वोटों से अजय सिंह को हराया था। इससे पहले के चुनाव यानी कि 2009 में भी गणेश सिंह को जीत मिली थी। तब उन्होंने बहुजन समाज पार्टी के Sukhlal Kushwaha को हराया था। गणेश सिंह को इस चुनाव में एक लाख चौरानवे हजार छह सौ चौबीस वोट मिले थे, तो वहीं Sukhlal Kushwaha को एक लाख नब्बे हजार दो सौ छह वोट मिले थे। 2011 की जनगणना के मुताबिक सतना की जनसंख्या बाईस लाख अट्ठाईस हजार नौ सौ पैंतीस है। यहाँ की अठहत्तर दशमलव सात दो फीसदी आबादी ग्रामीण क्षेत्र और इक्कीस दशमलव दो आठ फीसदी आबादी शहरी क्षेत्र में रहती है। सतना में सत्रह दशमलव आठ आठ फीसदी जनसंख्या अनुसूचित जाति और चौदह दशमलव तीन छह फीसदी जनसंख्या अनुसूचित जनजाति के लोगों की है। चुनाव आयोग के आंकड़े के मुताबिक 2014 के चुनाव में यहाँ पर चौदह लाख अंठावन हजार चौरासी थे। इसमें छह लाख छियासी हजार अंठावन महिला मतदाता और सात लाख बहत्तर हजार सत्ताईस पुरुष मतदाता थे। 2014 के चुनाव में इस सीट पर बासठ दशमलव छह पाँच फीसदी वोटिंग हुई थी। Sukhlal Kushwaha ने मायावती के तानाशाही रवैये के चलते समाजवादी पार्टी ज्वाइन की थी, लेकिन महज इक्यावन साल की उम्र में उन्होंने खुद को गोली मार दी।